हिंदी हैं हम वतन हैं हिंदोसता हमारा 14 सितंबर 1949 को पहली बार हिंदी को राज भाषा का नहीं दरजा प्राप्थ हुआ था इसलिए हर वर्ष 14 सितंबर को हम हिंदी दिवस मनाते हैं यही नहीं राज भाषा नियम 1976 की धारा 72 के तहट यह विवस्था भी की गई है कि यदि कोई व्यक्ति अपना पूरा पत्र को अंग्रेजी में लिखता है पड़ हस्ताक्षर अगर उसने हिंदी में किये हैं तो उत्तर जो देगा उस पत्र का उत्तर हिंदी में देना पड़ेगा हस्ताक्षर का महत्तो इस देश में जादा बताया गया इसलिए हर उस व्यक्ति को इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि यदि उसने हस्ताक्षर हिंदी में किये हैं तो उत्तर उसको हिंदी में ही प्राफ्थ होगा यही नहीं सम्मिधान के अनुच्छे 343 में जिसमें बात की गई कि हिंदी राज भाशा होगी उसमें 343.1 में ये कहा गया हिंदी राज भाशा होगी और 343.2 में कहा गया अंग्रेजी भी कामकाज की भाशा होगी लेकिन आज हम देखते हैं कि चाहे हम कहीं जाएं किसी office में जाएं कोई साकसात कार हो अंग्रेजी का पहले प्रियोग होता है मतलब 343 दो का पहले प्रियोग होता है 343 एक गाएब हो गई है क्यूँ? क्यूँकि हमको हिνदी बोलने में शर्म आती है अंग्रे जी बोलने वाला ये बड़े आराम से कहता है मुझे हिंदी नहीं समझ में आती बड़े एक हिंदी बोलने वाला ये नहीं कहे पाता है कि मुझे भी अंग्रे जी नहीं समझ में आती अगर आपको अपनी बात कहनी है तो हिंदी में करें और हमें आपको आज यही शुरुवात करनी पड़ेगी कि हम खुल करके हैं मुझे हिंदी आती है मुझे हिंदी में बात करें और इसी से इस रास्ट में हिंदी को पुनह उसका गौरोप्राप्त हो सकता है क्योंकि आपको स्वाविमान से जीना आ गया जैहिन जैवाराद